वूट बहुत स्वागत आप से लिका बच्चो आज का वीडियो एक छोटा से वीडियो है लेकिन बहुत ही important वीडियो है आप लोग वीडियो के साथ बने रहे हैं वैसे तो हमारा language आप राष्क्रिय भासा हिंदी है लेकिन फिर भी आज आप समझ सकते हैं एंगलिस का कितना क्रेज है आज हर चगह हर गार्जिइंड जो है आपने बच्चों को इंगलिस मेडियम से पढ़ाना चाहते हैं पढ़ा भी रहा है जिससे यहां संभाव है ह् वह इंगलिस से पढ़ा रहे हैं अथे इसी बिढ़के लोग इंगलिस पढ़ा end पढ़ता है तो यहां पर इंग्लिस का grammar जो होता है उसमें भी बच्चे कई बार उसकी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और उसमें बहुत सारा confusion रहा जाता है और उसके बाद जो है उचे कुछ आसंका रहा जाता है कि पता नहीं यह सई है यह गलत है तो ऐसे स्थिति में आपको मैं एक आप अपने मोबाईल से पता कर सकते हैं मैं आपको एक ट्रिक बतला देता हूं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि आप जो sentence लिखे है वो बिल्कुल correct है और इसमें सबसे अच्छी आपको कोई ई apprent अपने मोबाईल में इंस्टॉल नहीं करना है क्योंकि जितनी बाहर भी कोई ट्रिक बतलाए जाता है तो क्या बतला जाता है कि आप यह एप पले स्टोर से लिजिए इंस्ट्वल किए उससे क्या होता है हमारा मोबाईल जो relationships का और भरते जाता है उसमें अपने मोबाइल स्क्रीन पे और यहां पे आप Chrome ब्रॉजर जो है उस पे चल जाएंगे यह मैं बतला देता हूं आगे मैं बतला हूंगा तो यहां पे डाटा अन करना होगा यह डाटा अन हो गया यहां पे आप टाइप कर लिजिए Grammar Checker अल्रेडि मैंने इसको टाइप किया था सर्च किया था इसलिए यहां पे सो कर रहा है Grammar Checker आप टाइप कर लिजिए यहां पे यह खुल लिए यहां पे देखिए Free Grammar Checker Online जिंजर सौफ्टवेर के द्वारा दिया हुआ है तो इसको खोल लेते हैं यह देखिए इस तरह से आपको एक बिंडू खुल जाएगा और यहाँ पे जो आप sentence लिखेंगे जिस sentence में आपको doubt है कि grammatically वो सही है या गलत है क्या है आपको किसी तरह का doubt है वैसे sentence को आप यहाँ पे लिखेंगे यहाँ पे 300 letter यहाँ पे ले सकता है जिंजर यहाँ पे लिखावा रहा है grammar checker तो मैं कोई ग्रत sentence यहाँ पे डालता हूँ उससे पता चलेगा उसको सही करता है या नहीं करता है ठीक है यहाँ पे type करते हैं एक sentence ही के साथ easy लगता है लेकिन मैं यहाँ पे आर लगाता हूँ ताकि वो उसको सही करेगा he is going to market यह house कुछ भी लिखते हैं और यहाँ पे लगाते हैं full stop इस तरह से और थोड़ा से इसको उपर करते हैं यहाँ पे check test यहाँ पे देख रहे हैं check test दिया हूआ है तो इसको click कर देते हैं अब यहाँ पे यह देखिए क्या इसमें कुछ किलत है यहाँ पे यह इसको सही क तो copy कर सकते हैं और copy करके जहाँ पे आपको लिखना है वहाँ पे ले जाके लिख सकते हैं इस तरह से आप किसी भी sentence को English का जो sentence है dartful sentence है आप उसको check कर सकते हैं आसानी से और इसमें एक बात क्या है कि आपको download करने के जो रतने पड़ेगा वैसे तो site आप देखी रहे हैं औ और इस site को आप अपने upper layer पे mobile का जो है उसमें आप रख सकते हैं तो कैसे रख सकते हैं यह जो address है website address इसको आप direct वहाँ पे आप अपने mobile के upper layer में रख सकते हैं यहाँ पे three dot पे क्लिक किजिए और इसको एक option होता है add to home यहाँ पे क्लिक कर दिजिए यह एक site बनकर आपके mobile screen पे आजाएगा क्लिक करते हैं यह एड करने के लिए बोल रहा है तो यह एड कर देते हैं और home screen पे आजाएगा आग यहाँ यहाँ पे हम direct इसको minimize कर लेते हैं यहाँ पे यह देखिए यह जो है free grammar checker यह कोई app नहीं है यह site address है इसको मैं कहीं पे भी set कर देता हूं यह set हो ग तो फिर आपको chrome में जाके फिर आप type करेंगे grammar checker इस तरह से करने के कोई जूरत नहीं यहाँ पे जाएए और इसको खोल दीजिए यह direct जो है आपका खुल जाएगा यहाँ पे खुल जाएगा जो sentence आपको यहाँ पे type करना है यह फिर कहीं से भी copy करके पेस्ट कर सकते हैं और इसको check कर सकते हैं तो इस तरह से काफी आसाने से आप किसी भी sentence को बिल्कुल correct कर सकते हैं उमिद करता हूँ कि हमारा यह वीडियो आप लोगो को पसंद आया होगा अगर आप लोगो को इस वीडियो से कोई फाला मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरू कर सकते हैं